अगर आप AI को यूज करते हैं तो क्या आपका ब्लॉग गूगल की रैंकिंग से डी रैंक हो जाएगा? क्या AI को यूज करने से आपका ब्लॉग गूगल कंप्लीटली बैन कर देगा? कौन-कौन से ऐसे पावरफुल AI टूल है जिसकी हेल्प से आप अच्छा खासा कंटेंट जनरेट कर सकते हैं और AI का किस तरीके से आपको यूज करना चाहिए जिससे कि आप गूगल में टॉप रैंक करें? ये बहुत सारे सवाल है जो आपने मुझसे अलग-अलग Videos में पूछे, तो आज के वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे use of AI in blogging और blogging में अगर आप AI को यूज करते हैं तो उसके क्या एडवांटेज और डिसएडवांटेजेस हैं। बहुत ही जबरदस्त वीडियो होने वाला है, बहुत ही डिटेल होने वाला है। सो अगर आप चैनल पे पहली बार आया तो मेक श्योर सब्सक्राइब कर दे, एग्जिस्टिंग है तो लाइक कर दे। हम चैनल पे एक लाख पचास हजार सब्सक्राइबर्स को टच कर चुके हैं, तो thank you very much for the love and support. बिना किसी फर्दर डिले के चलते हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पे और शुरुआत करते हैं use of AI in blogging. तो जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, हम यहाँ पे मोटा-मोटी पाँच पॉइंटर्स को कवर करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं एग्जैक्टली AI का यूज blogging में होता क्या है। इमेजिन करो ये मेरा ब्लॉग है ब्लॉगिंग ओएस डॉट कॉम। अगर यहाँ पे जाके मैं किसी कंटेंट को ओपन करता हूँ, जस्ट टेक एन एग्जांपल कि ये वाला कंटेंट मैंने ओपन किया, तो इस कंटेंट को लिखने के दो तरीके हैं। अगर स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस की बात करूँ तो सबसे पहले कीवर्ड रिसर्च किया जाता है, इसके बाद कंटेंट का स्ट्रक्चर फाइंड आउट किया जाता है, फिर कंटेंट पे रिसर्च किया जाता है और फिर कंटेंट को लिखा जाता है। तो ये पूरा एक लेंदी प्रोसेस है। तो सिंपली कीवर्ड रिसर्च अगर आप खुद कर देते हैं तो कंटेंट का स्ट्रक्चर से लेके कंटेंट लिखने का काम न सिर्फ ह्यूमन बल्कि एक AI बॉट भी कर सकता है। उसको सिंपली आपको एक कीवर्ड देना और उसको बोलना है कि भाई इस पे तू 2000 वर्ड का कंटेंट लिख दे, वो अपनी अंडरस्टैंडिंग अपने एल्गोरिथम के हिसाब से आपके लिए एक कंटेंट लिख के देगा। बस यही है AI का यूज इन blogging. AI आपको सर्च रैंकिंग में हेल्प नहीं करेगा, AI आपको कीवर्ड रिसर्च में प्रॉपरली हेल्प नहीं करेगा, AI आपको किसी तरीके से ट्रैफिक लाने में हेल्प नहीं करेगा। सिर्फ और सिर्फ आपका रिसर्च का काम और कंटेंट राइटिंग का काम है इन द blogging स्पेस आप AI की हेल्प से कर सकते हैं, जो कि मोस्टली पहले ह्यूमन करते हैं। तो इसका अपना एडवांटेज भी है। अगर आप पहले AI की बात करें तो एक बार अगर आपके पास उस टूल का एक्सेस है तो आप उससे हजारों कंटेंट पब्लिश कर सकते हैं बिना कुछ एक्स्ट्रा पे किए हुए। जबकि अगर आप मैनुअल कंटेंट राइटर को हायर करते हैं तो वो हर एक वर्ड का अपना अपना पैसा चार्ज करता है, जो कि पांच सौ रुपए से लेकर दो हजार, पांच हजार और दस हजार रुपए तक भी हो सकता है एक कंटेंट को लिखने का चार्ज। तो बस यही एक मेजर रीजन है जिसकी वजह से ज्यादा से ज्यादा लोग AI को यूज करना स्टार्ट कर चुके हैं। तो होपफुली आपको स्कोप समझ में आया है कि एग्जैक्टली AI का blogging में स्कोप क्या है। अभी बारी अब बात करते हैं कि गूगल क्या कहता है, जो कि सबसे बड़ा सवाल है कि भाई गूगल हमारी साइट को रैंक नहीं करेगा, गूगल हमें किसी भी तरीके से हमारी साइट पे ट्रैफिक नहीं भेजेगा, हमारी साइट को बैन कर देगा। चलिए बात करते हैं गूगल का ऑफिशियल अनाउंसमेंट क्या कहता है। इसके लिए मैं गूगल की स्पेसिफिक गाइडलाइन जो कि AI पे बेस्ड है फैब एट टू को लॉन्च हुआ था। अगर मैं यहां पे जाके देखूं तो आपको यहां पे एक कोर चीज समझने की जरूरत है और वो ये है कि गूगल का कहना है कि हमारा फोकस है क्वालिटी ऑफ कंटेंट से, ना कि कंटेंट कितना प्रोड्यूस किया जाता है, कहां से प्रोड्यूस किया जाता है। और अगर आप अभी AI का रेफरेंस ले लें तो आपको ऐसा लगता है कि AI की हेल्प से लोग ज्यादा से ज्यादा कंटेंट क्रिएट कर रहे हैं, कुछ क्वालिटी भी हो सकता है, कुछ नॉन क्वालिटी भी हो सकता है। तो ऑफ कोर्स गूगल के लिए क्वालिटी मैटर करता है, डजंट मैटर कि आपका कंटेंट कहां से जनरेट हुआ है, पहला। दूसरा चीज, और इसको गूगल कैसे बोल रहा है, कैसे जस्टिफाई करता है कि आज से 10 साल पहले जब बहुत सारे कंटेंट राइटर हुआ नहीं करते थे तो बहुत ही कम कंटेंट होता था और हम उसमें से क्वालिटी निकाल करके कंटेंट को रैंक करवाते थे। लेकिन टाइम के साथ लोगों ने लोगों को हायर करना स्टार्ट किया, मिलियंस और billions of pages every single day publish करना स्टार्ट कर दिया। तो अगेन वहां पे भी तो स्पैमिंग था ना कि हर कोई तो क्वालिटी कंटेंट नहीं लिख रहा था, कोई 600 वर्ड का कंटेंट लिख रहा था, कोई 300 वर्ड का कंटेंट लिख रहा था। लेकिन गूगल का एल्गोरिथम इस तरीके से मॉडिफाई किया गया कि वो क्वालिटी कंटेंट को उन सारे ह्यूमन जनरेटेड कंटेंट से भी फिगर आउट करने लगा। और इमेजिन करो, ये तो कंपलसरी नहीं है ना, जैसा मैं blogging के बारे में लिख सकता हूं आप लिख पाओगे, देयर इज नो गारंटी। ऐसा मैं एसईओ के बारे में लिख पाऊंगा वैसा आप लिखोगे, नो गारंटी। हो सकता है हम दोनों से बेटर AI भी लिख सकता है। तो गूगल के लिए मैटर करता है क्वालिटी ऑफ कंटेंट, ना कि कौन कंटेंट को प्रोड्यूस कर रहा है। ओके, तो दैट्स द की थिंग। अभी कुछ सवाल है जो गूगल ने ऑलरेडी एड्रेस किए कि पहला कि क्या AI कंटेंट गूगल की सर्च गाइडलाइन के अगेंस्ट है? तो अकॉर्डिंग टू दिस गूगल का AI जनरेटेड कंटेंट गूगल की गाइडलाइन के अगेंस्ट नहीं है, गूगल का ऑफिशियल डॉक बोलता है। दूसरा, गूगल सर्च बैन क्यों नहीं करता है AI कंटेंट को? क्योंकि अगर as long as user useful content produce कर रहा है, चाहे वो ह्यूमन ने लिखा हो AI ने लिखा हो, गूगल उसको रैंक करेगा। उसके लिए कंटेंट की क्वालिटी मैटर करता है। एंड नंबर थ्री जो कि आपको यहां पर देखने को मिल रहा है और वो है कि कैसे गूगल डिटरमाइन करता है कि AI कंटेंट है वो स्पैमी कंटेंट है। तो ये जनरल है, चाहे AI है या फिर ह्यूमन है, गूगल का एक स्पैम ब्रेम एल्गोरिथम है, ये फिगर आउट करता है कि ये कंटेंट कहीं स्पैमी तो नहीं है, ये कंटेंट कहीं का कॉपीराइटेड कंटेंट तो नहीं है। तो ये फंडामेंटल दोनों पे सेम काम करता है। एंड लास्ट, क्या AI कंटेंट गूगल में रैंक करता है? जी हाँ, अगर कंटेंट यूजफुल है, अगर हेल्पफुल है, अगर ओरिजिनल है, अगर सेटिस्फाई करता है गूगल के परफेक्ट गाइडलाइंस को, तो वो कंटेंट गूगल में भी रैंक करेगा। और क्या हमें AI को यूज करना चाहिए? तो गूगल खुद बोल रहा है अगर AI आज के दिन में एक इसेंशियल टूल बन गया है आपकी हेल्प करने के लिए, कंटेंट को लिखने के लिए, रिसर्च करने के लिए, और एज लॉन्ग एज अगर आप हेल्पफुल और ओरिजिनल कंटेंट AI की हेल्प से जनरेट करते हैं तो जी हाँ, आपको AI जरूर यूज करना चाहिए। और यही एक तरीका है जिससे आप समझ सकते हैं कि गूगल खुद कह रहा है कि आप AI को यूज करें, लेकिन उससे जो भी जनरेटेड कंटेंट होना चाहिए वो क्वालिटी, हेल्पफुल और यूजफुल होना चाहिए। अगर ये है तो आपका कंटेंट रैंक करेगा। तो आपको ये दिमाग में निकाल देना है कि मैंने AI से जनरेट किया, that means कि 100% रैंक नहीं करेगा। और उसका मैं लाइव एग्जांपल बताता हूं। अगर आप गूगल में टाइप करते हैं future of blogging after ChatGPT, अगर आप स्क्रॉल करके देखेंगे तो मेरा ये वाला कंटेंट गूगल के टॉप 10 के अंदर है पिछले करीब करीब 8 से 10 महीने से। और ये कंटेंट मैंने 100% लिखा है with the help of ChatGPT, जो कि एक AI टूल है। इसमें मेरा एफर्ट्स है सिर्फ स्ट्रक्चर में थोड़ा स्पेसिंग देने का, कुछ वर्ड्स चेंज करने का, नथिंग एल्स। बाकी पूरा 99% कंटेंट AI के थ्रू लिखा हुआ है। इस पर ट्रैफिक भी आता है और ये गूगल के फर्स्ट पेज पे रैंक करता है। अगर आपको जानना है कि कंटेंट कैसे मैंने AI से लिखा था, आप ये वाला वीडियो अभी जाके देखें जहां पे मैंने एक्सप्लेन किया है कैसे 10 मिनट में मैंने ये AI जनरेटेड कंटेंट लिखा और ये कैसे गूगल में रैंक कर रहा है। तो ये इसका live example, live case studies है। It's all about helpful और यूजफुल कंटेंट, जो अगर गूगल को लगता है क्वालिटी कंटेंट है तो वो गूगल में रैंक करेगा। क्लियर? तो यहां पर यह है आपके लिए Live Case Study जो गूगल के ही ऑफिशियल डॉक को वेरीफाई करता है। नाउ कौन कौन से ऐसे पॉपुलर फ्री AI टूल्स है जिसको आप यूज कर सकते हैं कंटेंट जनरेशन के लिए, जिसको लोग ज्यादा से ज्यादा यूज करते हैं। जब फ्री की बात आती है सबसे पहले शुरुआत होती है ChatGPT से। जी हाँ, ChatGPT एक one of the most powerful tool है जिसकी हेल्प से न सिर्फ आप यहाँ पे कंटेंट का स्ट्रक्चर बल्कि कंटेंट को रिसर्च को भी आसान कर देते हैं। इमेजिन करो अगर मुझे कंटेंट लिखना है तो पहले मैं गूगल में जाके 10 वेबसाइट को रीड करके फिर उससे मैं समझ कर लिखता था। ChatGPT क्या करता है, वो भी तो वही करता है, गूगल के अंदर जो डेटा है उसको अंडरस्टैंड करके आपके सामने एक स्ट्रक्चर ला के देता है कि भाई इस टॉपिक के बारे में आप ये ये लिख सकते हो, ये ये पॉइंटर्स हो सकते हैं। आप एक बार उसको रीड कर दो और सेम कंटेंट को आप यूज कर लो थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन करके। तो कुछ इस तरीके से आप ChatGPT को यूज कर सकते हो और ChatGPT को यूज करते हुए 100% AI प्रूफ और यूं कहो कि गूगल का हेल्पफुल कंटेंट कैसे क्रिएट करना है, आप ये वाला वीडियो अभी जाके देखें, वहां पे मैंने इसमें डिटेल एक्सप्लेन किया है स्टेप बाय स्टेप कैसे एक ब्लॉग को ChatGPT से लिखा जाए। दूसरा टूल जो कि हम मोस्ट ऑफ द टाइम्स हमने डिस्कस किया है वो है पैराफ्रेजर, क्विलबॉट का। ओके, तो ये बहुत सारे लोग इसको यूज करते हैं पैराफ्रेजर को, लेकिन ये तभी हेल्पफुल है जब आप इंग्लिश से हिंदी में, हिंदी से इंग्लिश में कंटेंट लिखते हैं, तो उस टाइम अपने फ्रेजेस को अगर आपको चेंज करना है जिससे कि डुप्लीकेट कंटेंट ना लगे, तो लोग क्विलबॉट का भी ज्यादा से ज्यादा यूज करते हैं। तो ये एक अनदर हेल्पफुल AI टूल है जिसको आप यूज कर सकते हैं। तीसरा सबसे पावरफुल टूल है भाई बिंग का AI। अगर आप बिंग में जाके देखेंगे तो बिंग का खुद का एक AI टूल है जिसको बोलते हैं Bing Chat, और इस पे तो मैंने बहुत ही डिटेल वीडियो बनाए। एक AI एक AI को समझ सकता है। जैसे कोई कंटेंट होता है, मान लीजिए यहां पर है future of blogging after ChatGPT। अब मुझे नहीं पता कि इसके अंदर क्या-क्या टॉपिक मुझे कवर करने चाहिए, तो मैं आऊंगा सीधा यहां पर आकर के सीधा टाइप करूंगा मेरा कीवर्ड एंड then मैं उसको एंटर करूंगा। जैसे ही मैं एंटर करूंगा ये ऑटोमेटिकली हमारे लिए उससे रिलेटेड एक कंटेंट ला के देगा, और सिर्फ कंटेंट ही नहीं उससे रिलेटेड सजेस्टेड टॉपिक्स भी ला करके देगा। तो आप देख पा रहे हैं ये कंप्लीटली हमारे लिए कंटेंट प्रोड्यूस कर रहा है, और एक बार कंटेंट प्रोड्यूस करने के बाद में होपफुली ये हमें कुछ और सजेशंस भी देगा कि आप इस इस टॉपिक पे इसको लिख सकते हैं।
ओके, तो जैसा कि आपने देखा इसने एक छोटा सा ओवरव्यू दे दिया मेरे उस पर्टिकुलर टॉपिक के। इसको पहले Bing Chat बोलता था, अभी को पायलट के नाम से आ चुका है। बट पॉइंट here इसकी, इसने मुझे आंसर्स दिया, इसके बाद सजेस्टेड क्वेश्चंस और दिए, ये हो सकता है हमारे टॉपिक से रिलेटेड हो। तो why are some other AI content writing tool, how can I use ChatGPT for my blog. तो ये वो रिलेटेड क्वेश्चंस है जिसको आप ब्लॉग में कंसीडर कर सकते हो। तो यहाँ से आपको आपका स्ट्रक्चर मिल जाता है। तो ये एक one of the most powerful tool है। हमने ऑलरेडी डिटेल वीडियो में एक्सप्लेन किया है कैसे इस बिंग के AI टूल को यूज करके आप अच्छा खासा स्ट्रक्चर डिजाइन कर सकते हैं जो गूगल में रैंक करता है। तो ये भी एक मोस्ट पावरफुल टूल है। इसके बाद में गाइस जैस्पर को लोग बहुत ज़्यादा यूज करते हैं, लेकिन ये फ्री नहीं है, ये पेड और प्रीमियम टूल है। जबकि क्विलबॉट, ChatGpt और बिंग के टूल को आप 100% फ्री में यूज कर सकते हैं। ऑफकोर्स ChatGPT का जीपीटी फोर वर्जन है, that is a pricey model, लेकिन आपको वहां पे जाने की जरूरत नहीं, इसका फ्री मॉडल भी आपके लिए काम करता है। लेकिन जैस्पर के अंदर आपको कंप्लीटली इसको परचेज करना होगा, जो आप ईमेल राइटिंग के लिए, लेकिन ब्लॉग के लिए मैं इसको रिकमेंड नहीं करता हूं। तो अल्टीमेटली ये सारे AI टूल है। और अगर आपको एक और चाहिए तो आप सर्फर एसईओ ये वाला टूल पे जाकर के भी अगर आप चाहे तो प्रीमियम टूल इसको परचेज कर सकते हैं। This is one of the most powerful tool अगर आपको सिर्फ कंटेंट राइटिंग एसईओ के पर्सपेक्टिव से करना है। ये एसईओ का भी ध्यान रखता है, AI का भी ध्यान रखता है। इस पर मैं डिटेल वीडियो लेके आऊंगा। तो होपफुली आपको समझ में आ गया कौन कौन से पावरफुल AI टूल हैं। अभी जो गाइस नेक्स्ट वाली बात है कि आपको AI को यूज कैसे करना है, किस तरीके से कंटेंट जनरेशन में AI का यूज हो सकता है, जो कि हमने इनिशियली डिस्कस किया था। पहला, आपका जो कंटेंट का रिसर्च है वो कम हो जाता है, क्योंकि AI आपके बिहाफ पे सारा रिसर्च करके आपको एक स्ट्रक्चर बना के देता है। जैसे एग्जांपल के लिए अगर मैं ChatGPT में आके यहाँ पर टाइप करता हूँ कि हमारा जो क्वेरी था वो मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ future of blogging after ChatGPT, तो ऑटोमेटिकली पूरा रिसर्च करके ये ला करके मुझे देता है। तो मेरा रिसर्च का काम कम हो जाता है, डेटा, स्टैटिस्टिक्स, क्या लिखना है मुझे क्या नहीं लिखना है, पूरा का पूरा एक माइंडसेट मेरा क्लियर हो जाता है किसी कंटेंट को लेकर के। तो पहला आपका रिसर्च का काम और दूसरा ऑफकोर्स आपका कंटेंट का आउटलाइन कि उस कंटेंट में क्या-क्या टॉपिक्स होना चाहिए। अगर आप बिंग जैसे टूल को यूज करते हैं तो ये को पायलट आपको हेल्प करेगा कि पहला टॉपिक आप ये कवर करो, इसके बाद आप ये कवर करो, इसके बाद वो उससे रिलेटेड और सजेशंस देगा कि तीसरा टॉपिक आप ये कवर करो। तो ये स्ट्रक्चर बनाने में भी आपकी हेल्प करेगा। तो एक स्ट्रक्चर हो गया, ये आपका रिसर्च का काम हो गया, और ये दोनों काम सबसे मेजर रोल होता है किसी blogging कंटेंट को लिखने में, सबसे ज्यादा एनर्जी यहाँ पे जाती है। अगर आपके पास ये डेटा रेडी है तो अल्टीमेटली आपको सिर्फ अपने हिसाब से रिफ्रेश करना है, एक बार अंडरस्टैंडिंग लेके अपने हिसाब से कंटेंट को लिखना है और आपका कंटेंट रेडी टू रैंक हो जाएगा। तो ये होता है यूजफुल और हेल्पफुल। हेल्पफुल का मतलब जो वेल रिसर्च्ड है, यूजफुल का मतलब अगर मैंने आपको बोला कि आपको ए से बी पॉइंट पे जाना है, फिर बी पॉइंट पे जाने के बाद आपने ब्लॉग खत्म कर दिया, लेकिन इसकी बजाय आप ये बोला कि बी पॉइंट पे जाके आप ये ये चीजें एक्सप्लोर कर सकते हैं, तो शायद बंदे को वो कंटेंट और यूजफुल लगेगा, क्योंकि उसको ये नहीं पता था कि वहां जाके क्या करना है। बस यही काम आपको ये बिंग का को पायलट करता है कि आपने एक क्वेश्चन पूछा तो उससे रिलेटेड दूसरे के दिमाग में क्या होगा वो आपको यहां पर सजेशंस मिल जाते हैं, बस आपको वो टॉपिक भी कवर कर देना है, तो आपका कंटेंट यूजफुल भी है, हेल्पफुल भी हैं और यूनिक भी हैं, और यही गूगल को चाहिए। It doesn't matter कि आपका कंटेंट कहां से लिखा हुआ है। तो क्लियर, ये पर्पस है किसी AI को आप यूज कर सकते हो। And last but not least, अगर AI का कंटेंट आपको रैंक करना है गूगल में तो क्या करना होगा और क्यों ऐसा कंटेंट रैंक होता है। इमेजिन करो it's all about a keyword और कंटेंट अवेलेबल। अगर मैं यहां पे जाऊं, अगर लिखूं future of blogging after ChatGPT, तो आपको दिख रहा है यहां पर एक वेबसाइट है। अगर आप स्क्रॉल करेंगे यहाँ पे Medium dot com, it's more of a content generative site है जहां पे कोई भी जाके अपना कंटेंट पब्लिश करता है, लेकिन कोई यूनिक ब्लॉग नहीं है। सिमिलरली आप जाएंगे यहाँ पे कोरा एक फोरम की साइट है, फिर से मीडियम है, फिर से लिंक्डइन है। That means कि कोई डेडिकेटेड ब्लॉग था ही नहीं इस पे। और जब डेडिकेटेड ब्लॉग था ही नहीं, मैंने उसको भले AI से लिखा, उसको यूनिक वे में लिखा, तो गूगल ने ऑटोमेटिकली रैंक किया। तो ये मैटर करता है। अगर ऑलरेडी कॉम्पिटिशन नहीं है, गूगल के पास ऑप्शन ही नहीं है किसी कीवर्ड पे कुछ दिखाने के लिए, तो तब अगर आपने भले AI से लिखा है, इतना यूनिक भी नहीं है, तब भी वो रैंक कर जाएगा। उसका रीजन भी ये है क्योंकि वो लो कॉम्पिटिटिव कीवर्ड है। तो keyword research quite important play करता है और हमारी पूरी की पूरी प्लेलिस्ट है कीवर्ड रिसर्च पे, आप उसको भी जाके देख सकते हैं। और इससे मोटा मोटा आपको आइडिया मिल चुका है कि अगर आप AI को यूज करना चाहें तो डेफिनेटली करिए, एक तरीके से करिए। आपको ये नहीं करना है कि कॉपी किया, स्पिन किया, पेस्ट किया, that doesn't work. आपको प्रॉपरली रिसर्च और उसको ऑप्टिमाइज करने में AI को यूज करना, फिर कंटेंट को अपने तरीके से अपने कंटेंट में फीड कीजिए, अपने साइट पर पब्लिश कीजिए एंड you are done. तो होपफुली आपको इस इस वीडियो में सारी डिटेल मिल चुकी है। लेकिन अगर आप जानना चाहते हैं AI से कैसे 10 मिनट में कंटेंट लिखना है तो आप ये वाला वीडियो अभी जाके देख लें।